नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
शहीद सोबरन सोरेन शहादत दिवस पर 27 नवंबर को शामिल होंगे सीएम हेमंत। रामगढ़ जिला अंतर्गत गोला प्रखंड के बरलंगा लुकैया टाण में 27 नवंबर 2021 को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के दादाजी एवं दिसोम गुरु सह सांसद शिबू सोरेन के पिता शहीद सोबरन सोरेन का शहादत दिवस मनाया जाएगा। कार्यक्रम में मुख्य रूप से सीएम हेमंत सोरेन, गुरुजी सहित कई मंत्री एवं विधायक शामिल होंगे। कार्यक्रम को लेकर सारी तैयारी शुक्रवार देर शाम तक पूरी कर ली गई है। बता दें, डीसी माधवी मिश्रा, एसपी प्रभात कुमार, एसडीओ जावेद हुसैन सहित अन्य अधिकारी कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण कर तैयारी का जायजा लिया। इस दौरान अधिकारियों ने इसकी सफलता को लेकर स्थानीय अधिकारियों को कई दिशा निर्देश भी दिए। मौसम विभाग के द्वारा जारी स्पेशल रिपोर्ट के अनुसार राज्य में अगले दो सप्ताह के दौरान मौसम सामान्य रूप से शुष्क रहेगा। नवंबर के आखिरी सप्ताह और दिसंबर के पहले सप्ताह में राज्य के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश दर्ज की जा सकती है। इस दौरान बारिश के कारण आर्द्रता बढ़ने से लोगों को कोहरा और कनकनी का सामना करना पड़ेगा, जबकि तापमान में गिरावट भी दर्ज की जाएगी। बता दें, अगले दो सप्ताह के दौरान राज्य के विभिन्न जिलों का अधिकतम तापमान 25 से 30 डिग्री के आसपास रिकॉर्ड किया जाएगा, जबकि न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने की संभावना है। jac board मैट्रिक इंटर परीक्षा की बढ़ सकती है तारीख। मैट्रिक इंटर परीक्षा को लेकर जैक ने विभाग को वर्तमान स्थिति से अवगत कराया है। बताया गया है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल एक्ट के अनुरूप गोपनीय और वित्तीय कार्य का अधिकार केवल अध्यक्ष के पास है। ऐसे में परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र प्रिंटिंग का कार्य नहीं हो पाएगा। परीक्षा को लेकर आगे की प्रक्रिया पूरी नहीं होने से जैक ने अब तक परीक्षा कार्यक्रम भी जारी नहीं किया है। बता दें, 30 नवंबर तक जैक अध्यक्ष की नियुक्ति होने पर परीक्षा 15 दिसंबर तक हो सकती है। झारखंड में पाँच साल से कम उम्र के बच्चे हो रहे मोटापे का शिकार। झारखंड में पाँच साल से कम उम्र के बच्चे का वजन बढ़ रहा है, यानी बच्चे मोटापा के शिकार हो रहे हैं। रिपोर्ट के अनुसार शहर के साथ साथ ग्रामीण इलाके में रहने वाले बच्चों में मोटापा बढ़ा है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पाँच की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष पंद्रह सोलह में मोटे बच्चों की संख्या एक पॉइंट पाँच फीसदी थी, लेकिन वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में बढ़कर दो पॉइंट आठ फीसदी हो गई है। बता दें, शहर और ग्रामीण दोनों का आंकड़ा दो पॉइंट आठ फीसदी है। वहीं राज्य में कुपोषित बच्चों की संख्या घटी है, यानी स्थिति सुधरी है। यह हर स्तर में पोषण को बढ़ावा देने के कारण हुआ है।
पलामू मेडिकल कॉलेज अब शहीद नीलांबर पीताम्बर मेडिकल कॉलेज के नाम से जाना जाएगा। पलामू का मेडिकल कॉलेज अब स्वतंत्रता सेनानी शहीद नीलांबर पीताम्बर के नाम से जाना जाएगा। बता दें, गढ़वा में झामुमो की ओर से आयोजित कार्यक्रम मिलन समारोह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसकी घोषणा की। इस मौके पर गढ़वा के इंदिरा गांधी पार्क में निर्मित घंटा घर का उद्घाटन किया। साथ ही चौवन करोड़ रुपए की लागत से प्रस्तावित जिले के नए समाहरणालय भवन का शिलान्यास भी किया। इधर मिलन समारोह को संबोधित करते हुए सीएम श्री सोरेन ने भाजपा पर जमकर निशाना साधा। बता दें, गढ़वा के आशीर्वाद वाटिका में गढ़वा जिला झामुमो की ओर से आयोजित कार्यक्रम मिलन समारोह को संबोधित करते हुए सीएम सोरेन ने कहा कि भाजपा की गलत नीति के कारण देश के किसान दिल्ली में सड़क पर बैठने को मजबूर हैं। गिरिडीह के पारसनाथ पहाड़ियों पर नक्सलियों का जुटान। झारखंड के गिरिडीह जिला अंतर्गत पारसनाथ की पहाड़ियों पर जुटे नक्सली घात लगाकर पुलिस पर हमला करने की योजना बना रहे हैं। नक्सलियों की गतिविधियों और उनकी योजना की खुफिया विभाग से मिली जानकारी के बाद पुलिस मुख्यालय ने गिरिडीह एसपी और रेंज डीआईजी से अलर्ट किया है। बता दें, पारसनाथ की पहाड़ियों पर नक्सलियों की गतिविधियां बढ़ने के साथ ही पुलिस बल मानसिक रूप से एनकाउंटर के लिए तैयार रहने को कहा गया है। वहीं नक्सली बंदी को देखते हुए पुलिस अफसरों व जवानों को गुमला, गिरिडीह सहित अन्य नक्सल प्रभावित जिलों में कहीं भी अकेले नहीं जाने की हिदायत दी गई है। कोल्हान के पोडाहाट जंगल में पुलिस नक्सली मुठभेड़। कोल्हान के पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चक्रधरपुर पोडाहाट अनुमंडल क्षेत्र में शुक्रवार को पुलिस नक्सली मुठभेड़ हुआ। बता दें, अनुमंडल क्षेत्र के गुदड़ी, सोनुआ व गोइलकेरा थाना के सीमावर्ती थाना क्षेत्र अंतर्गत बनुमुली और दरकोरहर टोला के बीच पहाड़ी पर पुलिस की प्रतिबंधित पीएलएफआई दस्ते के साथ शुक्रवार को मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ के बाद 25 लाख का इनामी दिनेश गोप अन्य नक्सलियों के साथ भागने में सफल रहा। इस मुठभेड़ के बाद क्षेत्र में पुलिस का सर्च ऑपरेशन तेज हो गया है। वहीं सूत्रों के अनुसार पोडाहाट जंगल क्षेत्र में दिनेश गोप व अन्य नक्सली चारों ओर से घिर गया है। नक्सली प्रशांत बोस का स्थान प्रमोद मिश्रा ले सकता है। पिछले दिनों झारखंड पुलिस के हाथों गिरफ्तार एक करोड़ के इनामी माओवादी के पोलित ब्यूरो सदस्य किशन दा उर्फ प्रशांत बोस उर्फ बुढ़ा के बाद माओवादियों के पूर्वी क्षेत्रीय ब्यूरो प्रमुख के पद पर प्रमोद मिश्रा को बिठाए जाने की चर्चा है। बता दें, प्रमोद मिश्रा भाकपा पोलित ब्यूरो का सदस्य है और 2017 में जेल से बाहर आने के बाद एक बार फिर सक्रिय हो गया है। वर्तमान में पुलिस को उसके बिहार के गया स्थित छकरबंधा में कैंप किए जाने की जानकारी मिली है।
सखी मंडल के उत्पाद को सरकार खरीदेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को गढ़वा में कहा है कि सरकार महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए व्यावसायिक मॉडल बनाने पर विचार कर रही है। इसके लिए राज्य सरकार सखी मंडल की महिलाओं की ओर से तैयार खाद्य उत्पादों को खरीदेगी, साथ ही उसका सरकारी व्यवस्था के तहत संचालित विभागों में इस्तेमाल करेगी। झारखंड में कोरोना के सात नए केस मिले हैं, जबकि इक्कीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 109 है। वहीं भारत में दस हज़ार पाँच सौ उनचास नए केस मिले हैं, जबकि नौ हज़ार आठ सौ अड़सठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में एनीमिया पीड़ित महिलाएँ बढ़ी। राज्य में एनीमिया से पीड़ित बच्चों और महिलाओं की स्थिति में ज़्यादा सुधार नहीं हुआ है। बता दें, पंद्रह से उनचास साल की महिलाओं में एनीमिया की समस्या बढ़ी है। वर्ष 2015-16 में यह आंकड़ा पैंसठ पॉइंट तीन था, जो बढ़कर पैंसठ पॉइंट सात हो गया है। बता दें, एनीमिया से पीड़ित शहरी महिलाओं की अपेक्षा ग्रामीण महिलाओं की स्थिति ज़्यादा खराब है। शहर और ग्रामीण महिलाओं में तीन से छः फीसदी का अंतर है। गुमला में ई केवाईसी नहीं करवाने वाले किसानों को ऋण माफी में हो सकती है परेशानी। झारखंड सरकार के कृषि ऋण माफी योजना के तहत ऋण माफी के लिए गुमला जिला के हजारों किसानों का नाम सूचीबद्ध किया गया है। बता दें, योजना के तहत जिले भर के चौदह हज़ार चार सौ चौदह किसानों का विभिन्न बैंकों में डाटा अपलोड किया गया है, जिसमें तिरासी सौ पंद्रह किसानों ने प्रज्ञा केंद्र में अपना अपना ई के वाई सी करवाया है, जबकि छः हज़ार निन्यानवे किसानों ने अब तक अपना अपना ई के वाई सी नहीं करवाया है। ई के वाई सी करवाने वाले किसानों का ऋण तो माफ़ हो जाएगा, परंतु ई के वाई सी नहीं करवाने वाले किसानों को ऋण माफी में परेशानी हो सकती है। गुमला के कुरुमगढ़ थाना का भवन उड़ाया। गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड स्थित कुरुमगढ़ थाना के नए भवन को भाकपा माओवादी के हथियारबंद नक्सलियों ने उड़ा दिया है। बता दें, भवन का एक हिस्सा बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया है। घटना गुरुवार की देर रात की है। जिस स्थान पर कुरुमगढ़ थाना का नया भवन बन रहा है, वहां से 100 फीट की दूरी पर कुरुमगढ़ का अस्थायी थाना व सीआरपीएफ के जवान रहते हैं। बताया जा रहा है कि नक्सलियों ने जब विस्फोट किया तो पुलिस की रातों की नींद उड़ गई थी। टाटा कमिंस का पैन पुणे ट्रांसफर करने का प्रस्ताव रद्द। प्रधान आयकर आयुक्त डॉक्टर प्रभाकांत ने टाटा कमिंस प्राइवेट लिमिटेड का पैन पुणे ट्रांसफर करने के प्रस्ताव को रद्द कर दिया है। इससे संबंधित सूचना कंपनी को भेज दी गई है। झारखंड बिहार के प्रधान मुख्य आयकर आयुक्त राकेश मिश्रा की ओर से झारखंड सरकार को कंपनी का पैन ट्रांसफर करने पर राज्य पर पड़ने वाले असर की जानकारी दी गई है। इसमें कहा गया है कि कंपनी का पैन पुणे ट्रांसफर होने पर इसमें काम करने वाले करीब पंद्रह हजार मजदूर महाराष्ट्र के श्रम कानून से नियंत्रित होंगे। साथ ही इस कंपनी में नियुक्तियों के दौरान महाराष्ट्र सरकार की आरक्षण नीति लागू होगी।
उपन्यास मोए सुशीला का लोकार्पण। झारखंड के माननीय राज्यपाल श्री रमेश बैस ने राजभवन में वरिष्ठ पत्रकार और प्रसारक सुनील बादल के उपन्यास मोए सुशीला का लोकार्पण किया। वरिष्ठ पत्रकार पद्मश्री बलबीर दत्त और वरिष्ठ व्यंग्यकार एवं साहित्यकार डॉक्टर अशोक प्रियदर्शनी भी मौके पर मौजूद थे। बता दें, पद्मश्री बलबीर दत्त ने उपन्यास को एक अलग विधा से लिखा गया पठनीय उपन्यास बताया, जबकि वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर अशोक प्रियदर्शनी ने कहा कि उपन्यास जीवंतता लिए हुए हैं और एक बार पढ़ना शुरू करते पर बीच में छोड़ना मुश्किल है। रांची में बढ़ रही आत्महत्या की वारदातें। राजधानी रांची के नामकुम थाना क्षेत्र के केतारी बागान में एक छात्र ने आत्महत्या कर ली है। बता दें, मृतक छात्र का नाम राजकुमार उरांव है। छात्र लोहरदगा का रहने वाला था। छात्र राजकुमार उरांव 22 नवंबर को अपने दोस्त के यहाँ एसएससी जीडी की परीक्षा देने आया था। परीक्षा देने के बाद अपने दोस्त के यहाँ रह रहा था, लेकिन शुक्रवार की सुबह राजकुमार उरांव का शव एक बिल्डिंग में फंदे से लटका हुआ मिला। गति सीमा का नहीं किया पालन तो रद्द हो सकता है लाइसेंस। हजारीबाग में जीटी रोड एनएच दो पर मौत की घाटी बन चुकी चौपारण की दनुआ घाटी पर सबसे बड़ी पहल वाहनों की गति सीमा निर्धारण को लेकर की गई है। दुर्घटनाएँ नियंत्रित करने के लिए यहाँ दो दिनों के भीतर गति सीमा निर्धारित कर दी गई है। साथ ही वाहनों की गति जांचने परखने के लिए इंटरसेप्टर की मदद ली जाएगी। तय गति सीमा का उल्लंघन करने पर वाहन चालकों का लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। किसान आंदोलन के एक वर्ष पूरा होने पर किसानों का मार्च। किसान आंदोलन के एक वर्ष पूरा होने पर झारखंड में किसान संघर्ष समन्वय समिति एवं श्रमिक संगठनों की ओर से जिला स्कूल रांची से गगनभेदी नारे के साथ मार्च निकाला गया, जो राजभवन के समक्ष सभा में तब्दील हो गई। सभा की अध्यक्षता अखिल भारतीय किसान सभा के महासचिव महेंद्र पाठक, झारखंड किसान सभा के सचिव सुजीत सिन्हा, मिथिलेश सिंह, एआईटीयूसी के लाल देव सिंह, महेश कुमार ने अध्यक्षता मंडली में हुई। जेपीएससी को लेकर बड़े आंदोलन की चेतावनी। जेपीएससी पीटी एग्जाम के रिजल्ट में हुई गड़बड़ी को लेकर अब झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन के सदस्य आर पार की लड़ाई के मूड में हैं। बता दें, गत दिनों न्याय गुहार यात्रा में आए छात्रों पर हुई लाठीचार्ज और रिजल्ट को लेकर कोई ठोस परिणाम सामने नहीं आने पर इनकी नाराजगी साफ तौर पर सामने आ रही है। छात्र नेता मनोज यादव ने कहा कि सरकार को अब सामने आना चाहिए, क्योंकि जेपीएससी पूरी तरह से दिव्यांग है और उन्होंने कट ऑफ लिस्ट में भी गड़बड़ी की है।
झारखंड के सभी अदालतों में ग्यारह को लोक अदालत। राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन 11 दिसंबर को होगा। इसके तहत राज्य के सभी अदालतों में लोक अदालत के माध्यम से मामलों का निपटारा किया जाएगा। कोर्ट में लंबित मामलों के साथ वैसे मामलों का भी लोक अदालत में निपटारा किया जाएगा जो कभी कोर्ट नहीं पहुंचे हैं। बता दें, लोक अदालत में मामलों को भेजे जाने के लिए आपसी सहमति बनाई जा रही है। सहमति बनने के बाद मामलों को लोक अदालत में अंतिम निपटारे के लिए भेजा जाएगा। झालसा ने सभी जिलों को विधिक सेवा प्राधिकार को इसकी तैयारी करने का निर्देश दिया है। जेपीएससी सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट रद्द करने की मांग पर झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन के सदस्य अड़े हुए हैं। रिजल्ट रद्द करने को लेकर 26 दिनों से अभ्यर्थी आंदोलनरत हैं। बता दें, स्टूडेंट यूनियन के देवेंद्र नाथ महतो ने कहा कि जब तक आयोग पीटी रिजल्ट रद्द नहीं करता तब तक आंदोलन जारी रहेगा। धन्यवाद।